Welcome to RJ vastu. आप सभी को मेरा नमस्कार और नए वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2024 कैसा रहने वाला है। सबसे पहले जानते हैं साल 2024 किस प्लेनेट की या ग्रह की ऊर्जा को लेकर आया है। ये साल है 2024। 2024 में से हम सभी अंकों को अगर ऐड करेंगे तो आएगा 2 plus 0 plus 2 plus 4 which is equal to 8 number. 8 number जो होता है वो शनि ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। तो साल 2024 शनि ग्रह की ऊर्जा को लेकर आया है। शनिदेव जो है वो कर्म फलदाता है, न्यायाधीश है। हम जो भी कर्म करते हैं, चाहे वो अच्छे हो या बुरे हो, उस हिसाब से शनिदेव हमें अच्छे या बुरे फल देते हैं। तो चाहे आपका मूलांक कोई भी हो, अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो ये साल आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आपके कर्मों में त्रुटि है तो शनिदेव का प्रभाव जरूर देखने मिलेगा, चाहे आपका मूलांक 8 ही क्यों ना हो। मूलांक के बारे में हमने पहले भी बात की थी, फिर से एक बार जानते हैं मूलांक एग्जैक्टली होता क्या है। अगर आपका बर्थडे 1 से 9 नंबर में से 1 तारीख को है तो वही नंबर आपका मूलांक है। फॉर एग्जाम्पल, आपका बर्थडे 4 तारीख को है, मीन्स आपका मूलांक 4 है। पूरी बर्थ डेट में से जो डे नंबर है वो आपका मूलांक है। अगर आपका डे नंबर 2 डिजिट है, फॉर एग्जाम्पल आपका बर्थडे 23 को है, तो मूलांक निकालने के लिए हम 2 प्लस 3 इन दो अंकों को ऐड करेंगे, मीन्स आपका मूलांक 5 है। अब साल 2024 8 नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है और 8 नंबर शनिदेव का है, तो इस पूरे वर्ष शनिदेव का प्रभाव रहने वाला है। अब लोग सोचते हैं कि शनिदेव की वजह से लाइफ में प्रॉब्लम्स आती है, दिक्कतें आती है, काम में डीले हो जाती है, तो ये सब गलत है। शनिदेव जो है वो न्यायाधीश है, कर्म फल दाता है। अगर आपके कर्म अच्छे होंगे तो शनिदेव आपको इतना देंगे कि आप इमेजिन भी नहीं कर पाओगे। सिर्फ आपके कर्म अच्छे होने चाहिए, नीयत साफ होनी चाहिए, कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए, चाहे आपकी साढ़े साती हो या कुछ और हो, तो शनिदेव से डरने की जरूरत नहीं है। अब ओवरऑल जानते हैं साल 2024 कैसा रहने वाला है।
तो real estate, land, construction, building supplier industries, mining, petrol industries के लिए ये साल बहुत अच्छा है। पेट्रोल एंड गोल्ड के रेट्स बढ़ेंगे। रिसर्च फील्ड के लिए भी ये साल बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ टीचिंग, स्पिरिचुअल या ऑकल्ट फील्ड के लिए खासकर एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, वास्तुशास्त्र, रेकी या हीलिंग फील्ड्स के लिए ये साल बहुत खास रहने वाला है। इसके अलावा क्रिएटिव फील्ड जैसे बॉलीवुड, हॉलीवुड, मीडिया के लिए भी ये साल बहुत अच्छा रहने वाला है। नंबर आठ हार्डवर्क को रिप्रेजेंट करता है, इसीलिए आपका फील्ड चाहे कोई भी हो, आपको हार्डवर्क करना ही पड़ेगा और अगर आप हार्डवर्क करेंगे तो आपको उसके अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे ही मिलेंगे। अब कुछ उपाय या रेमेडीज बता रही हूँ साल 2024 के लिए। इस साल कहीं पे भी अगर आप डेट मेंशन कर रहे हैं तो ईयर में पूरा ईयर लिखने की बजाय सिर्फ 24 लिखे, 2024 लिखने की बजाय सिर्फ 24 लिखे। नंबर 24 बहुत ही पावरफुल नंबर है। ये नंबर पॉजिटिव वीनस को लेकर आएगा। सभी नंबर वाले लोगों के लिए इस साल डार्क ब्लू कलर को अवॉइड करें। डार्क ब्लू की जगह लाइट ब्लू इस्तेमाल करें। हो सके तो डार्क कलर्स को ही अवॉइड करें, स्पेशली रेड, ब्लैक या डार्क ब्लू कलर्स को अवॉइड करें और लाइट कलर्स इस्तेमाल करें। शनिदेव जो है वो लेबर को और ओल्ड पीपल्स को भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो इस साल आप आ, किसी वृद्धाश्रम में दान या सेवा भी कर सकते हैं, इससे आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेहनत करें, नीयत साफ रखें, अपने कर्म अच्छे रखें और किसी को भी धोखा ना दे। फिर से एक बार आप सभी को नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हाँ, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और साथ में बेल आइकॉन प्रेस करना भी ना भूलें, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी और आपके काम आने वाले इंपॉर्टेंट कंटेंट्स आपसे मिस नहीं होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay happy and healthy. Thank you.